हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Edu Tricker में। तो वीडियो एग्ज़ाम की जो सुनामी है वो ख़त्म हो चुकी है। दो दिन खतरनाक सुनामी आई चार पारियों में, उसके बाद कयास लगाने लगे कट ऑफ के, ठीक है। तो इस एग्ज़ाम में हो सकता है कई जनों के मतलब कम नंबर बन रहे हो, है ना। तो कम नंबर बन रहे तो आपको हताश होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी अभी rsmssb ने एक नोटिस जारी किया था और ये कहा भी था, मतलब जो कार्मिक विभाग को नोटिस गया था, कार्मिक विभाग को नोटिस गया और उन्होंने 1500 वैकेंसी और बढ़ाने की बात कही थी, है ना। तो उसके बाद है ना कट ऑफ के जो आइडिया हैं वो भी धीरे धीरे चेंज होने लगे। तो ये जो एग्ज़ाम है वीडियो की एग्ज़ाम, इसकी तुलना करेंगे हम आर एस एग्ज़ाम जो अक्टूबर 27 को हुई थी और ये 27 और वीडियो एग्ज़ाम 27 और 28 को हुई थी, ठीक है। मतलब इनके अंदर जो पोस्ट थी आर एस के अंदर वो नौ सौ अट्ठासी पोस्ट थी, जबकि वीडियो के अंदर तीन हज़ार आठ सौ छियानवे पोस्ट थी। नौ सौ अट्ठासी पोस्ट के लिए रिजल्ट जारी किया गया परी का, है ना। कितने पास किए गए? लगभग बीस हज़ार से भी ज़्यादा, यानी बीस हज़ार नौ सौ के लगभग किए गए थे, जो बीस गुना से भी ज़्यादा, यानी लगभग इक्कीस गुना विद्यार्थी पास किए गए थे, है ना। और इसकी जो कट ऑफ गई थी आर एस की, वो गई थी चौरासी पॉइंट बहत्तर परसेंटेज निकाले तो बयालीस परसेंट गई थी, यानी बयालीस पॉइंट छत्तीस परसेंट कट ऑफ गई थी। और इसका जो सिलेबस है वो पूरी तरह से बताया गया था कि भाई एग्जाम में क्या आने वाला है, जीके में, साइंस में, करंट अफेयर में, है ना। और मैथ रीजनिंग का इसमें कुछ ज़्यादा रोल रहता नहीं है। जबकि बात करें इसकी तुलना करें वीडियो एग्जाम में, वीडियो एग्जाम का जो सिलेबस है वो बताया नहीं गया था। मतलब उन्होंने लिख दिया मैथ रीजनिंग, सिर्फ इतना लिख दिया, इतना लिखने से थोड़ी होता है। कंप्यूटर में लिख दिया कंप्यूटर का बुनियादी ज्ञान, पूछ कुछ और ही रहे हैं वो, है ना। लिख दिया मैथ, मैथ में तो टेंथ लेवल की मैथ लिखी थी, ट्वेल्थ लेवल की मैथ आई, यानी पेपर का जो लेवल था ना वो अनएक्सपेक्टेड था, कुछ भी पूछा गया था, है ना। ये नहीं है कि आप ये चीज़ पढ़ के गए हो तो आपका हो सकता है। इवन जो हिंदी और इंग्लिश है ना, उसमें भी जो धुरंधर थे ना वो भी लगभग आधे ही प्रश्न कर पाए थे। तो जो कट ऑफ का आइडिया रहने वाला है ना, अभी तक जो कट ऑफ का आइडिया चल रहा है वो पचास, लेकिन अभी सीटें बढ़ने वाली है पंद्रह सौ, है ना। बीस गुना ज़्यादा पास करेंगे, तीस हज़ार और भी ज़्यादा पास होंगे इसके अंदर अभी, है ना। तीस हज़ार ज़्यादा पास होंगे। उसके बाद अभी जो पास होंगे वो अठहत्तर हज़ार पास होंगे, यानी लगभग बीस गुना करेंगे, जिसमें जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी इनके पंद्रह गुना होंगे और बाकी के कितने होंगे, ज़्यादा होंगे। तो कुल मिला के बीस गुना पास किए जाएंगे अठहत्तर हज़ार के लगभग। पंद्रह सौ सीट बढ़ते ही ये हो जाएगी एक लाख दस हज़ार के लगभग। अब आरएस में आप देखो बयालीस परसेंट कट ऑफ गई है, है ना। जब क्या था, सिर्फ बीस हज़ार पास करे थे, है ना। और इसके अंदर आरएस के अंदर देखो तैयारी बहुत ज़्यादा करते हैं लोग, तीन तीन चार चार साल से सिर्फ एक एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हैं। जो अच्छी एग्ज़ाम में पहले भी सिलेक्ट हो चुके हैं वो भी आरएस के अंदर बैठते हैं, वो वीडियो के अंदर नहीं बैठेंगे, है ना। वीडियो के अंदर वो लोग क्यों बैठेंगे जो फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में सिलेक्ट हो चुके हैं या कोई और एग्जाम में सिलेक्ट हो चुके हैं, कोई जेईएन बन चुका है, तो वो सब क्या होते हैं, वो आरएस एग्जाम में अपीयर होते हैं और वो वीडियो एग्जाम में अपीयर नहीं होते हैं। तो जो कट ऑफ का आइडिया है वो आरएस का बयालीस परसेंट रहा था, तो उसी की अप्रोक्स हम ये मानेंगे कि लगभग बयालीस परसेंट ही इसके मतलब जो वीडियो की कट ऑफ है वो जाने वाली है, बयालीस परसेंट से जाने वाली नहीं है ज़्यादा। अब देखो पंद्रह सौ सीटें बढ़ जाएंगी तो पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे सीटें हो जाएंगी। पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे सीटें होते ही एक लाख दस हज़ार के लगभग जो विद्यार्थी है वो पास किए जाएंगे, ठीक है, एक लाख दस हज़ार विद्यार्थी पास किए जाएंगे। और एक लाख दस हज़ार करते ही आपकी जो कट ऑफ है वो चालीस पे ऑटोमेटिक आ जाएगी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि इतने लोगों के नंबर चालीस से ऊपर आ ही रहे हो, है ना। तो आपकी यदि चालीस या पैंतालीस के आसपास नंबर आ रहे हैं ना, तो आप है ना प्री के रिजल्ट का वेट मत कीजिए, है ना, और अपनी जो प्रिपरेशन है वो चालू रखिए। क्यों? क्योंकि जो फरवरी पच्चीस है डेट फिक्स करी गई है मेंस की, आज से आपके पास दो महीने भी पूरे नहीं है, दो महीने से भी कम समय है आपके पास, है ना। और पेपर का लेवल ऐसा रहा तो दो महीने की तैयारी बहुत कम है आपके लिए। तो आप ये सोच रहे हो कि मैं प्री के रिजल्ट का वेट करूं, नहीं भाई, प्री के रिजल्ट का वेट नहीं करना आपको। प्री का रिजल्ट का वेट करोगे आपके पास बीस दिन खराब हो जाएंगे और तैयारी में आगे मिलेगा आपको एक महीने का समय। एक महीने में आप तैयारी कैसे कर पाओगे? तो मेरा तो यही मानना है, यदि आपके चालीस नंबर आ रहे हैं तो बेझिझक आप तैयारी शुरू किए कर दीजिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि कट ऑफ चालीस से ऊपर जाएगी। मान लो चली जाती है कोई दिक्कत नहीं, आपकी तैयारी करी हुई है वो खराब नहीं होगी, काम ही आएगी आपके। लेकिन चालीस कट ऑफ चली गई और आपने बीस दिन खराब कर दिए तो आपको खुद ही क्या होगा, आपको इतना मतलब खुद ही दुख होगा बहुत ज़्यादा कि मैंने मेरे बीस दिन खराब कर दिए, अब मेरे पास सिर्फ एक महीना बचा है, और आप एंजाइटी में आओगे और आप एक महीने में सही से तैयारी नहीं कर पाओगे। अब आपको देख लो, आप खुद ही देख लो, एक लाख दस हज़ार विद्यार्थी पास करेंगे, पंद्रह सौ सीटें बढ़नी तय है, कार्मिक विभाग को नोटिस जा चुका है ये, है ना। बस rsmssb की द्वारा एक आपको ऑफिशियल नोटिस देने की ज़रूरत है, क्योंकि पटवारी में भी वैकेंसी बढ़ाई गई थी, तब से मांग की जाने लगी थी कि इसकी भी वैकेंसी बढ़ाई जाए वीडियो की। और जो वीडियो महासंघ है, यानी जो पहले से वीडियो लगे हुए हैं, उन्होंने भी ये बात कही थी कि हाँ भाई ज़्यादा लोड हो रखा है, किसी को अतिरिक्त प्रभार दे रखा है, इसलिए आप क्या कीजिए, सीटें बढ़ा दीजिए। तो कार्मिक विभाग के पास नोटिस गया, कार्मिक विभाग ने इसको अप्रूव कर दिया है। rsmssb आपको थोड़े ही दिन में अब मतलब आपको सूचना देने वाला है। तो मेरा तो यही मानना है, आपके चालीस परसेंट नंबर आ रहे हैं ना, आप बेझिझक तैयारी कीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए। टाइम वेस्ट करोगे मेंस के लिए आपके पास सिर्फ एक महीना बचेगा, और जो लोग अभी से तैयारी करेंगे वो ही इस दौड़ में आगे रहेंगे।
तो आपके यदि 40 के आसपास नंबर आ रहे हैं और आप थोड़ा सा टेंशन में हो, है ना, तो देखो टेंशन किसी चीज़ का हल नहीं है, है ना। आप सिर्फ तैयारी करती रहिए और तैयारी करते रहोगे ना तो आप इस दौड़ में आगे निकल जाओगे। और जो लोग ये 20 दिन या 25 दिन ख़राब करेंगे, क्योंकि 20 दिन में रिजल्ट आना बाकी है, क्योंकि पक्का रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि दो महीने बाद तो एग्ज़ाम ही है, एक महीना तो कम से कम मिलना ही चाहिए रिजल्ट आने के बाद, तो एक महीना आपको देंगे, यानी 25 फरवरी को एग्ज़ाम है तो 25 जनवरी से पहले, 25 जनवरी से भी बहुत पहले 15 से 20 तारीख के बीच में आपका रिजल्ट पक्का आ जाएगा। 10 दिन में आंसर की आनी है, 10 दिन में उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो मेरा तो देखो यही मानना है, आप 40 नंबर आ रहे हैं तो बिना टेंशन लिए तैयारी करते रहिए ताकि आप इस दौड़ में आगे बने रहें, और जो आगे बने रहेगा वही इस एग्ज़ाम को पास कर पाएगा। क्योंकि हो सकता है लेवल यही आपको मेंस में भी देखने को मिले। क्यों? क्योंकि अभी एक जेईएन की एग्ज़ाम हुई थी, उसके अंदर 120 में से 100 नंबर से ज़्यादा कट ऑफ चली गई थी, जब तीन गुना पास करे थे, है ना। तो R S R S M S B ने यही सोच लिया कि हम कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाने देंगे, हम पेपर का लेवल ये कर देंगे कि कट ऑफ ज़्यादा जाएगी नहीं, लोग कहेंगे नहीं कि कट ऑफ ज़्यादा चली गई है ना, क्योंकि उस एग्जाम में कहा गया कि धांधली हुई है। तो देखो कट ऑफ तो 40 के लगभग रहेगी प्री की, तो आप है ना तैयारी करते रहिए, हताश मत होइए।